सभी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों 9 मार्च को होली का त्यौहार मनाया जाएगा, जिस पर गजकेसरी योग बन रहा है। इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि शनि, राहु और केतु की दृष्टि से बचने के लिए, उनके बुरे दोषों से बचने के लिए होली के अवसर पर आपको क्या उपाय करने चाहिए। दोस्तों, रंगों का त्यौहार होली इस साल फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाएगा। दो दिनों तक चलने वाले इस त्यौहार के पहले दिन होलिका दहन का त्यौहार होता है और दूसरे दिन रंग खेलने वाली होली मनाई जाती है। ज्योतिष के अनुसार साल 2020 में होलिका दहन बहुत ही खास और शुभ होगा, क्योंकि इस बार 9 मार्च को होलिका दहन के दिन गजकेसरी योग बनेगा, जो कि बेहद राजसी सुख प्रदान करने वाला योग माना जाता है। इस योग में किए गए उपाय बेहद लाभकारी होते हैं। आज हम आपको इस वीडियो में होलिका दहन शुभ मुहूर्त, गज केसरी योग और इस शुभ योग में होलिका दहन के साथ किए जाने वाले उपाय बताएँगे, जो शनि, राहु और केतु इनके बुरे प्रभाव से बचने के लिए होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं होली की तिथि और शुभ मुहूर्त क्या है। दोस्तों, साल 2020 में होलिका दहन 9 मार्च यानी सोमवार के दिन होगा। होलिका दहन का शुभ मुहूर्त 9 मार्च सोमवार शाम छह बजकर चौबीस मिनट पर शुरू होगा और आठ बजकर पचास मिनट तक ये रहेगा। मुहूर्त की कुल अवधि होगी दो घंटे चौबीस मिनट। दोस्तों, शास्त्रों में गजकेसरी योग राजसी योग माना गया है, बहुत ही सुख प्रदान करने वाला योग माना गया है। यदि आप शनि, राहु, केतु और नजर दोष से मुक्ति पाना चाहते हैं तो इस शुभ योग में हमारे वीडियो में बताए गए उपायों को जरूर अपनाएँ। इस वीडियो में हम आपको शनि, राहु, केतु और नजर दोषों से बचने के लिए चार उपाय बताएँगे। इनमें पहला उपाय है, अगर आप कोई मनोकामना पूर्ति करना चाहते हैं तो होलिका दहन के समय गोमती चक्र हाथ में रखकर अपनी इच्छा को मन में बोलें और इसके बाद उन गोमती चक्र को होलिका की अग्नि में डाल दें। ये उपाय मनोकामना पूर्ति के लिए बेहद कारगर माना गया है। दूसरे उपाय की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि होलिका दहन की भस्म बेहद कारगर मानी गई है, बेहद शुभ मानी गई है, तो ये हर तरह के दोषों को दूर करती है। होलिका दहन होने के बाद जब राख ठंडी हो जाए तो वहाँ से थोड़ी सी राख अपने घर ले आएं और इस राख को अपनी पूजा स्थल में रख दें। इसके साथ ही अपने गले और कानों पर इस भस्म को लगाएं। ये बहुत ही शुभ मानी गई है। दोस्तों, तीसरा उपाय है, ज्योतिष के अनुसार होलिका दहन के दिन होलिका दहन करने और होलिका अग्नि के दर्शन करने से व्यक्ति को शनि, राहु और केतु के साथ नजर दोषों से छुटकारा मिलता है।
आदमी हो या औरत, बच्चे हो या बूढ़े, सभी को होलिका दहन की अग्नि के दर्शन ज़रूर करने चाहिए। दोस्तों, अगर बात करें चौथे उपाय की, तो अगर आपका कोई पुत्र है तो आपको अपने पुत्र की लंबी आयु के लिए होलिका दहन के दिन व्रत ज़रूर रखना चाहिए। अगर आप पति पत्नी दोनों मिलकर इस व्रत को रखते हैं तो आपकी संतान पर आने वाले सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। अगर किसी बच्चे की माता जीवित हैं और पिता नहीं है तो माता उसका व्रत रखें, और अगर पिता जीवित हैं, माता जीवित नहीं है तो पिता भी इस व्रत को रख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।